ओम शांति। आज 12 मई 2024 है। अगर हम अपने अंदर की सूक्ष्म चेकिंग कर लेते हैं तो उस सूक्ष्म चेकिंग से हम चेंज कर पाते हैं और चेंज के आधार पर हम अपने आप को आगे बाप समान बना पाते हैं। तो सूक्ष्म चेकिंग के लिए कौन सी मशीनरी चाहिए, कौन सा दर्पण चाहिए, आइए आज के Slogan द्वारा जानते हैं। संपूर्णता के दर्पण में सूक्ष्म लगावों को चेक करो और मुक्त बनो। एक अव्यक्त मुरली में बाप दादा ने कहा है कि बेहद की वैराग्य वृत्ति में जो बात विघ्न रूप आते हैं या विघ्न रूप बनते हैं वो है अति सूक्ष्म लगाव, बहुत ही महीन सोने के धागे के लगाव। इतना महीन और सूक्ष्म होता है ये धागे लगाव के, जो कई बच्चों को, बाबा के कई ब्राह्मण बच्चों को ये नहीं समझ में आता है कि ये तो लगाव है। वे यही समझते हैं कि ये तो चलता है, ये तो होता है, इसीलिए उसको उससे मुक्त होने की कोई पुरुषार्थ नहीं करते हैं। भले ही कितना चेकिंग करते हैं, चेकिंग करने के बावजूद भी ये समझ नहीं पाते ये अति सूक्ष्म महीन रूप के लगाव हैं, इसलिए वे उनसे मुक्त नहीं हो पाते और बेहद की वैराग्य वृत्ति को इमर्ज नहीं कर पाते। जिस तरह से कोई डॉक्टर पेशेंट को डायग्नोज करते हैं उनकी बीमारी को, तो सबसे पहले कहते हैं कि इसकी ये टेस्टिंग होनी चाहिए। जब वो टेस्टिंग के लिए पेशेंट को भेजते हैं तो लेबोरेटरी में या जो लैब है वहाँ पर किसी मशीनरी में पेशेंट की टेस्टिंग होती है। अगर उस टेस्टिंग का जो रिपोर्ट है वो डॉक्टर के पास आता है, उसे सही रीति से डायग्नोज नहीं हो पाता है, तो डॉक्टर एक और टेस्टिंग के लिए लिखते हैं और वो जाकर के और सूक्ष्म मशीनरी में पेशेंट को डाल करके उसे चेकिंग करते हैं। अर्थात जब तक बीमारी पकड़ में न आए, डॉक्टर नए नए चेकिंग और नए नए सूक्ष्म मशीनरी के थ्रू उस पेशेंट को चेक करवाते हैं ताकि जो उनकी बीमारी है उसको डायग्नोज हो सके, पकड़ में आ सके। ठीक इसी प्रकार से बाबा कहते हैं बच्चे रोज अपनी चेकिंग करो। अगर उस रोज की चेकिंग में अपनी खुद की कमी कमजोरी लगाव, सूक्ष्म लगाव के सुनहरे धागे पकड़ में नहीं आता है तो बाबा कहते हैं और सूक्ष्म चेकिंग करो और सूक्ष्म मशीनरी में अपने आप को देखो। और वो सूक्ष्म मशीनरी है संपूर्णता के दर्पण।
संपूर्णता का दर्पण बहुत शक्तिशाली दर्पण है, जिसमें धूल जितने भी कणा भी स्पष्ट रूप से बड़े-बड़े रूप में दिखाई पड़ता है। इसलिए बाबा कहते हैं अपने आप को संपूर्णता के दर्पण में देखो। संपूर्णता के दर्पण में देखना अर्थात जिस तरह से ब्रह्मा बाबा ने अपने आप को वतन में देखा, ऐसे अपने आप को संपूर्ण स्वरूप में स्थित होकर के देखो। जब हम अपने आप को संपूर्ण स्वरूप में स्थित होते हैं तो एक एक सूक्ष्म बातें स्पष्ट समझ में आता है, क्या कमी है क्या वेशी है। तो जब हम ऐसे सूक्ष्म दर्पण में अर्थात संपूर्णता के दर्पण में अपने आप को देखते हैं तो हर लगाव झुकाव हर कोई चीज़ से हम अपने आप को मुक्त करने के लिए पुरुषार्थ करते हैं। इसलिए बाबा ने यही बात कही है, संपूर्णता की स्थिति को समक्ष रख करके पुरुषार्थ करो। ओम शांति।